Kaise हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। बात करेंगे करंट मार्केट सिचुएशन के बारे में, क्या हाल चल रहे हैं Crypto Market के और क्या अपडेट्स आ रही हैं वो भी कवर करेंगे। अगर आप अभी देखोगे अट्ठाईस हज़ार, ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर पे जो है bitcoin के लेवल चल रहे हैं और यहाँ पे टू परसेंट bitcoin का प्राइस अभी जो है डाउन चल रहा है। अगर आप लेवल देखोगे तो अट्ठाईस हज़ार पे कायम है। आज सत्ता सत्ताईस हज़ार तीन सौ के अभी जो है हमने इवनिंग में लो भी देखे। अगर आप यहाँ देखोगे twenty seven thousand eight hundred, three hundred, already twenty four hour की अगर मैं बात करता हूँ जहाँ तक, क्योंकि Binance ने काम करना बंद कर दिया था आज इवनिंग में, है ना। ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर से सीधा कुछ भी यहाँ पे आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा, है ना। उसके बाद अगर आप देखोगे, क्योंकि सत्ताईस हज़ार तीन सौ तक हम लो लगा के आए, फिर bitcoin अट्ठाईस पे आया और फिर सत्ताईस हज़ार आठ सौ पे। ये सिचुएशन सिर्फ हमको इसलिए देखने को मिली क्योंकि बिट Binance ने यहाँ पे जो है थोड़ा सा काम करना बंद कर दिया। एक जो बग है वो Binance के अंदर हमको देखने को मिला और वो बग की वजह से जो है Binance यहाँ पे प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रहा था। अभी Binance यहाँ पे बिल्कुल अगर आप देखोगे तो प्रॉपरली वर्क कर रहा है, ठीक है। जो बग था उसको सॉल्व कर लिया गया है और अब आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि इस बग की वजह से स्पॉट ट्रेडिंग भी बंद कर दी गई थी, टेम्परेली जो है सस्पेंड कर दी थी। और ऐसे टाइम पे ना पैनिक हो जाते हैं बहुत सारे इन्वेस्टर्स। ऑब्वियस सी बात है, हम एफ टी एक्स देख चुके हैं, एफ टी एक्स एक्सचेंज को, है ना। तो यहाँ पे पैनिक होना ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि एफ टी एक्स जैसा नज़ारा हम नहीं चाहते कि हम दोबारा देखें। और जो बग था, क्योंकि Binance नंबर वन एक्सचेंज है, Binance ने फटाफट इसको सॉल्व किया, क्योंकि Binance को अगर कुछ भी हुआ फ्यूचर में तो पूरी Crypto Market हिल सकती है, ठीक है। तो इसलिए Binance ने यहाँ पे यूज़र्स के बारे में सोचा और जल्दी से जल्दी जो है इस बग को सॉल्व किया। ओवरऑल अट्ठाईस हज़ार डॉलर पे bitcoin चल रहा है, ठीक है। और ट्वेंटी नाइन थर्टी की जो हम बात कर रहे हैं वो bitcoin अब जैसे जैसे मार्च मंथ की क्लोजिंग नज़दीक आ रही है वैसे वैसे bitcoin में डेफिनेटली आपको ये गेम होता हुआ दिखेगा जो ट्वेंटी नाइन थर्टी की हम बात कर रहे हैं। तो थोड़ा सा वेट करें, ठीक है। और इस थोड़े से हल्के से डाउनफॉल के साथ बहुत सारे ऐसे कॉइन्स हैं जो हमको अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिल रहे हैं। मैजिक कॉइन की बात कर लूँ, लिडो डाउ की बात कर लूँ, ऑप्टिमिज्म की बात कर लूँ, ये बड़े बड़े प्लेयर जो है आज अच्छा खासा डिप में चल रहे हैं और डिप का मौका मिल रहा है, तो डेफिनेटली आप अपनी जो रिसर्च के साथ है डिप में एंट्री जो है अपनी बना सकते हैं। तो सबसे पहली अपडेट है यहाँ पे litecoin को लेके। Litecoin whales withdraw 11.4 million dollar worth in LTC from Binance. तो Binance से जो है एक बड़ा मूवमेंट हुआ है litecoin को। अगर आप देखें 24 घंटे में litecoin का प्राइस बढ़ा है और litecoin की जो वैल्यू है वो 97 95 डॉलर के अराउंड तक गई है। litecoin वेल ने यहाँ पे जो है large withdraw large stack of large stack from Binance as LTC shows strong rise. तो बहुत सारी वेल साथ के साथ प्रॉफिट भी बुक कर लेती हैं अपना। और a large transaction has been spotted on the Litecoin blockchain during the past day. और इसके अंदर जो litecoin विड्रॉ हुए हैं, अगर आप देखो एक लाख बाईस हज़ार सात सौ litecoin जो है जिनकी वैल्यू ग्यारह मिलियन डॉलर्स की है, ये निकले हैं इस वेल के ट्रांजैक्शन से, विड्रॉ हुए हैं Binance से, है ना। नेक्स्ट हम बात करेंगे यूएस के बैंक्स के बारे में। लगातार उनके जो शेयर्स हैं वो फॉल हो रहे हैं, लोवेस्ट लेवल को हिट कर रहे हैं, है ना। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा फर्स्ट रिपब्लिक बैंक का जो शेयर है वो काफ़ी अच्छा खासा क्रैश हुआ। तो यूएस के अंदर बैंकिंग सिस्टम हिला हुआ है और जितना हिलेगा उतना बेटर बेनिफिट जो है यहाँ पे bitcoin को मिलने वाला है। Bank of America shares fall to lowest level since November 2020। नवंबर 2020 के बाद जो बैंक ऑफ अमेरिका है उसका भी शेयर अगर आप यहाँ पे देखोगे इस टाइम पे लोवेस्ट लेवल पे आ चुका है नवंबर 2020 के बाद। 26 डॉलर के अराउंड जो है ये वैल्यू चल रही है बैंक ऑफ अमेरिका के इस शेयर की। और लगातार जो है बैंकिंग सिस्टम, बैंक के शेयर्स वहाँ पे फॉल हो रहे हैं, है ना। तो एक बहुत बड़ी बात है जो यूएस के अंदर हो रही है। नेक्स्ट एक जो बड़ा इंडिकेशन बैंक्स के डूबने का यहाँ पे हमको मिल रहा है वो भी एक बहुत बड़ी बात है। अगर आप देखो by banks recent turmoil is spurring money to move their money, है ना। मतलब हो क्या रहा है कि जो बैंक्स आपने देखा डूबे तीन, इसकी वजह से बाकी बैंक्स पे भी इम्पैक्ट पड़ा है। भैया जब बैंक डूबते हैं ना तो जिस तरह क्रिप्टो में आपने देखा एफ टी एक्स डूबी तो क्या हुआ, क्रिप्टो फंड्स निकले, एक्सचेंजेस से निकले, धड़ाधड़ पैसा निकला। और वही चीज़ हो रही है अब बैंकों के साथ। जो बाकी के बैंक्स हैं, an estimate of 500 billion dollar in fund, अगर आप ये नंबर देखोगे 500 billion dollar in funds have moved out of the smaller bank to the big institution and money market funds. और ये कहना है जेपी मॉर्गन का। मतलब बैंकों से पैसा निकल रहा है। जो तीन बैंक डूबे हैं उसका असर बाकी बैंक बैंक्स पे ही पड़ रहा है, बैंकिंग सिस्टम में तो ऑलरेडी पड़ ही रहा है। और ये एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है।
क्योंकि अगर पैसा निकल रहा है और अगर वही पैसा bitcoin में आ रहा है या bitcoin में आता है तो और भी बढ़िया बात है bitcoin के लिए, है ना। तो ये सब कुछ हो रहा है यूएस के अंदर और ये सारी चीज़ें सीधा सीधा डायरेक्टली बेनिफिट करेंगी bitcoin को। नेक्स्ट हम यूएस Banks की बात करेंगे, क्योंकि US banks back to back जो है यहाँ पे प्रॉब्लम्स में दिख रहे हैं और पिछले एक five bank failure in less than a month, अगर आप देखोगे पांचवा बैंक भी लिस्ट में आ गया। बात करने वाले हैं उस बैंक के बारे में। कहानी स्टार्ट होती है सिल्वर गेट से, उसके बाद सिलिकॉन वैली बैंक, उसके बाद Signature Bank, First Republic Bank, जो अभी रिसेंटली आपने देखा कितना भयंकर शेयर डूबा है, और क्रेडिट स्यूज, है ना। पांच बैंक तो ऑलरेडी इस लिस्ट में है, लेकिन सिक्स्थ बैंक भी यहाँ पे हमको दिख रहा है और उस बैंक का क्या नाम है वो भी हम आपके साथ अब शेयर करते हैं, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। और बैक टू बैक Banks यहाँ पे हिल रहे हैं यूएस के। अब नेक्स्ट जो बैंक इस लिस्ट में हमको दिख रहा है, जो छठा बैंक है, वो है Deutsche Bank. जी हाँ, Deutsche Bank share slump more than ten percent, its credit default swap surge amid wider wider concern about the banking sector. अगर आप देखो टेन परसेंट इस बैंक का शेयर भी धड़ाम हो गया। अगर आप देखो यहाँ पे टेन परसेंट का जो है एक सीधा सीधा धड़ाम देखने को मिला है हमको, हमें इस बैंक के शेयर के अंदर भी। जब शेयर धड़ाम हो रहे हैं ना तो अपने आप में सिग्नल क्लियर है और Banks स्टेबल नहीं है, बैंकिंग सिस्टम अभी तक स्टेबल नहीं हुआ है यूएस का। तो इन Banks की लिस्ट में आप अब Deutsche Bank को भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। Silvergate, Silicon, Signature, First Republic, Credit Suisse और Deutsche Bank, ये सिक्स बैंक यहाँ पे अब तक हमको दिख चुके हैं यूएस के। अब ऐसे में एक तरफ Banks डूब रहे हैं लगातार, Banks यहाँ पे प्रॉब्लम में है, तो elon musk ने भी कुछ कहा है कि the banks are melting, Bitcoin is the escape route. मतलब bitcoin ही है एक बचने का रास्ता, है ना। ये bitcoin को रास्ता बता दिया है elon musk ने, और जिस तरह से Banks डूब रहे हैं डेफिनेटली वो जो हमने प्रेडिक्शन आपके साथ शेयर किया है वन मिलियन डॉलर का, वो हकीकत में बदल सकता है अगर ये सारी चीज़ें ऐसे ही होती रही तो। नेक्स्ट अपडेट है इथीरियम वेल लॉकी की तरफ से। इस वेल ने यहाँ पे जो है 18 मिलियन बैट यहाँ पे जो है खरीद लिए हैं। बेसिक अटेंशन टोकन भी आप इसको बोल सकते हो। 4.4 मिलियन डॉलर की वैल्यू है और इतने टोकन इस वेल ने अपने बैग में ऐड कर लिए हैं। लास्ट एंड फाइनल अपडेट भी है ब्लू वेल zero two nine eight की तरफ से। इसने जो है बड़ी क्वांटिटी में यहाँ पे खरीदे हैं two billion A M P coin. A M P coin की जहाँ तक मैं बात करता हूँ, हमने टेलीग्राम पे भी शेयर किया था, अपने एक्सट्रीम लो लेवल्स के ऊपर चल रहा है और ऐसे में एक बड़ी बाइंग हुई है वेल्स की तरफ से, आठ मिलियन डॉलर की ये क्वांटिटी है, ठीक है। तो थोड़ा सा ए एम पी पे भी आप फोकस कर सकते हैं, देर सवेर हलचल दिख सकती है ए एम पी कॉइन के अंदर भी।
तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन, कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।